केंद्र सरकार के दुवारा आर्थिक मोर्चे पर उठाए गए कदमों पर शेर बजार गुलजार है लेकिन कॉंग्रेस के पूर्वराष्ट्य अध्यक्ष और वायनार्ट से सांसद राहुल गांदी ने सरकार के फैसलों पर कडिया पत्ती जताई है राहुल गांदी ने लिखा कि शेर बजार में उच्छाल के लिए प्रधान मंत्री कुछ भी करने को तयार है वो भी तब जब उनका हैश्टेग हाउडी इंडियन एकॉनमी का उत्सर चल रहा है राहुल गांदी ने इसी ट्विट में अमेरिका में होने वाले हाउडी मोधी कारेकरम को भी आडे हातों ले लिया और सकार की और से 1.4-5 लाग करोड के राजस्व घाटे को हाउडी मोधी से जोड़ दिया राहुल ने लिखा कि हाउडी मोधी कारेकरम दुनिया का सबसे महंगा इवेंट होने वाला है कॉंग्रेज नेता ने लिखा कि लेकिन कोई भी इवेंट इस सच्चाई को छुपा नहीं सकता है जहां हाउडी मोधी जैसा कारेकरम भारती अर्थिववस्ता को लेकर गया है एक तरफ राहुल गांदी ने इस फैसले पर सवाल उठाए है तो वहीं दूसरी और प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने इन फैसलों को एतिहासिक करार दिया है पी-म ने ट्विट कर इन फैसलों के लिए वितमंत्री की तारीफ की गौरतलब है कि वितमंत्री निर्मला सितरमन ने शुकरवार को जो एलान किये है उनमें कॉर्प्ले टेक्स में छूट कैपिटल गेन के सरचार्ज में कटोती जैसे फैसले शामिल है हलाकि इन फैसलों के बाद सरकार के राजस्व घाटे पर 1.5 लाख करोड रुपय का भार बढ़ेगा इस पर राहूल गांदी ने सरकार पर निशान असादा है इस वीडियो में इतना ही मैकोमल पंजाब केसरी दिल्ली से अगर आपको हमारी ये खबर जानकारी पूर लगे तो हमारे फेस्बुक पेज पंजाबकेसरी.com को लाइक करे और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल पंजाबकेसरी.com को सब्सक्राइब करना ना भूले की कावच्ज हिस्ट ये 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 evaluating । ये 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 जो ये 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 वे व्मारे आफ हमारे दो विंठ करें vain